Hello guys, welcome back to my YouTube channel official biology. आज हम पढ़ेंगे मेंडल के नियम से विचलन या डेविएशन फ्रॉम Mendelian inheritance, ठीक है। Modified Mendelian रेशियो भी इसी में आता है, ठीक है। मेंडल के नियम के जो मॉडिफाइड रेशियो हैं, ठीक है, तो वो भी इसी में आते हैं। तो मेंडल के नियम के विचलन से क्या मतलब है कि जो मेंडल के नियम को क्या नहीं करते, फॉलो नहीं करते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं, मेंडल के नियम से विचलित हो गए, ठीक है। जो मेंडल के नियम को क्या नहीं कर रहे, फॉलो नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हम उनके बारे में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से ऐसे प्लांट हैं या कौन-कौन सी ऐसी कंडीशन है कि जो क्या कर रही है, मेंडल के नियमों को फॉलो नहीं कर रही है। तो उसे ही हम इसमें पढ़ेंगे कि जो मेंडल के नियम की डेविएशन है और जो मेंडल के रेशियो थे उनमें क्या-क्या मॉडिफाई किए गए, तो उनके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो जो डेविएशन आता है तो वो किसके कारण आता है, gene interaction के कारण आता है, ठीक है। तो इस gene interaction के बारे में हम पहले इसमें पढ़ेंगे कि gene interaction क्या हो, होता है, gene interaction कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। जीन कई मामलों में कई तरीके से इंटरेक्शन करते हैं और मेंडलियन अनुपात को संशोधित करते हैं। मेंडलियन सिद्धांत सार्वभौमिक रूप से स्वीकृत नहीं है। जो जीन होते हैं क्या करते हैं, आपस में इंटरेक्शन करते हैं। इंटरेक्शन के कारण क्या होता है, जो मेंडल का रेशियो था उससे थोड़ा क्या हो जाते हैं, वो डेविएट हो जाते हैं, ठीक है। वो मतलब वो रेशियो नहीं आता है जिस जो मेंडल ने दिया था, ठीक है। जो मेंडल का सिद्धांत है वो सार्वभौमिक रूप से स्वीकृत मतलब यूनिवर्सली एक्सेप्टेड नहीं है, क्योंकि मेंडल के नियम में जो सारे प्लांट है, ऐसा नहीं है कि मेंडल के नियम फॉलो नहीं होते, मेंडल के नियम फॉलो होता है, बट कई ऐसे प्लांट होते हैं जिनमें मेंडल के नियम फॉलो नहीं होता है कि उनमें जो है वो सेम रेशियो नहीं आ रहा है जो कि मेंडल ने रेशियो निकाला था। तो इसे इसलिए जो है ये सिद्धांत जो है वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड नहीं है, ठीक है। बट हम ये नहीं कह सकते कि मेंडल के जो रेशियो है वो गलत है, क्योंकि वो रेशियो फॉलो होते हैं, बट कोई ऐसे प्लांट होते हैं या कोई ऐसी कंडीशन हो जाती है जब क्या होती है, मेंडल के रेशियो फॉलो नहीं होते हैं, ठीक है। इंटरेक्टिंग जीन दूसरे के प्रभाव को छुपा सकते हैं, रोक सकते हैं या उलट सकते हैं, या कुछ जीनों के अलग-अलग परिस्थिति में अलग-अलग प्रभाव हो सकते हैं, ठीक है। जो gene interaction होता है वो क्या करता है, अलग-अलग प्रभाव अलग-अलग परिस्थितियों में क्या होते हैं, अलग-अलग प्रभाव अपने उत्पन्न करते हैं। तो इसे ही क्या कह रहे हैं हम, gene interaction की जो जीन है वो कोई भी प्रभाव कोई किसी भी परिस्थिति में अपना प्रदर्शित कर सकता है, ठीक है। तो जो gene interaction है वो दो तरह से होता है, एक होता है एलिलिक इंटरेक्शन, एक होता है नॉन एलिलिक इंटरेक्शन, ठीक है। जो एलिलिक इंटरेक्शन होता है वो क्या होता है, एक ही जीन के बीच होता है जो विभिन्न समजात गुणसूत्रों मतलब होमोलोगस क्रोमोसोम पर समान लोकाई पर स्थित होते हैं। अब लोकाई क्या होता है, तो लोकस वो स्थान होता है जो क्या होता है, जीन को एड्रेस करता है, ठीक है। जीन का जो एक एड्रेस होता है वो क्या होता है, locus, alternate address of gene जिसे कहते हैं वो होता है लोका या लोकस, ठीक है, उसे क्या कहते हैं हम, लोकस कहते हैं। तो वो होते हैं क्या, एलिलिक इंटरेक्शन, जो क्या होते हैं एक ही जीन के एलिल के बीच होते हैं और क्या होते हैं, अलग अलग होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं, उन पर समान जो लोकस होता है, लोकाई होता है, उन पर स्थित होते हैं, ठीक है। जो नॉन एलिलिक इंटरेक्शन होता है वो विभिन्न जीनों, जो अलग-अलग जीन होते हैं उनके एलिल के बीच होता है, ठीक है। ये होता है सेम एलिल के बीच और ये होता है डिफरेंट एलिल के बीच, जो एक ही या अलग-अलग स्थानों पर होते हैं, ठीक है। जो जीन, जो एलिल होते हैं वो एक ही स्थान पे हो सकते हैं या क्या होते हैं अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट स्थान पर हो सकते हैं, ठीक है। तो जो एलिलिक इंटरेक्शन है उसे हम कहते हैं मोनोहाइब्रिड modified रेशियो, ठीक है। इसे हम इसमें देख, इसमें हम मोनोहाइब्रिड modified रेशियो के बारे में पढ़ते हैं। जो नॉन एलिलिक इंटरेक्शन है उसमें हम पढ़ते हैं डाई हाइब्रिड modified रेशियो के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें एलिलिक इंटरेक्शन है जिसे हम कहते हैं इंट्रालोकस इंटरेक्शन। तो जो एलिलिक इंटरेक्शन है वो किस में होता है, तीन प्रकार से देखने को मिलता है, ठीक है। एक होता है incomplete dominance, एक होता है को डोमिनेंस, एक होता है मल्टीपल एलिलिज्म, ठीक है। ये आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा। incomplete dominance को कहते हैं अपूर्ण प्रभाविता, सहप्रभाविता और बहुविकल्पता। तो इनके बारे में हम पढ़ते हैं एलिलिक इंटरेक्शन में, या जिसे कहते हैं मेंडल के नियम से विचलन, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में हम पढ़ते हैं एलिलिक इंटरेक्शन में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो अपूर्ण प्रभाविता है, इन, incomplete dominanc है, वो हम किसे कह रहे हैं, ठीक है। यह वह स्थिति है जिसमें प्रमुख एलिल हेटेरोजाइगोट में केवल आंशिक रूप से व्यक्त होता है या कुछ ऐसी स्थिति होती है जिनमें प्रभाविता का नियम लागू नहीं होता है, तो इन्हें अपूर्ण प्रभाविता कहते हैं। अपूर्ण प्रभाविता क्या होता है, incomplete dominance क्या होता है, जब क्या होता है हेटेरोजाइगोट जो बनता है उसमें जो एलिल होते हैं वो क्या होते हैं, आंशिक रूप से ही व्यक्त होते हैं, मतलब अपना जो पूरा कैरेक्टर है वो शो नहीं कर पाते हैं, ठीक है। वो केवल आधा ही अपना कैरेक्टर जो है वो शो कर पाते हैं, मतलब अपूर्ण रूप, मतलब इनकम्प्लीट मतलब आधा, तो आधे रूप आधे ही क्या करता है अपना कैरेक्टर शो करता है। तो इस ऐसी स्थिति में को ही क्या कहते हैं हम, incomplete dominanc या अपूर्ण प्रभाविता कहते हैं। इसके एग्जाम्पल है मीठी मटर जिसे कहते हैं हम लेथाइरस ओडोरेटस, एक होता है स्नैपड्रैगन, इसमें भी जो है वो incomplete dominanc देखने को मिलता है। और तीसरा होता है इसमें गुलाबांस जिसे कहते हैं मिराबिलिस जलापा, या इसे फोर ओ क्लॉक प्लांट भी कहते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है वो अपूर्ण प्रभाविता या incomplete dominanc देखने को मिलता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एग्जाम्पल मिराबिलिस जलापा जिसे कह रहे हैं हम गुलाबांस, इसके हेल्प से समझेंगे कि जो incomplete dominanc है वो कैसे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप मिराबिलिस जलापा में क्या होता है, जब इसके जो रेड फ्लावर हैं और वाइट फ्लावर हैं इनके बीच क्या करते हैं, क्रॉस कराते हैं, रेड फ्लावर और वाइट फ्लावर, ठीक है, capital R capital R small R small R. तो जब इसके क्या बीच क्या कराते हैं हम, क्रॉस कराते हैं, तो ये इसके गैमेट बन गए, ठीक है, कैपिटल आर और स्मॉल आर। जब हम इनके बीच क्रॉस कराते हैं तो कैपिटल आर और स्मॉल आर प्राप्त हुआ। और ये कैसा फ्लावर होता है? पिंक फ्लावर होते हैं। जितने भी एफ वन जनरेशन में जितने भी फ्लावर बनते हैं वो कैसे बनते हैं? पिंक फ्लावर बनते हैं। जबकि बनने क्या चाहिए थे? रेड बनना चाहिए था। रेड क्यों बनना चाहिए था? कि रेड करेक्टर क्या है? डोमिनेंस है, ठीक है। तो हमने जो लॉ ऑफ डोमिनेंस पढ़ा था तो हमने क्या पढ़ा था कि जो कैरेक्टर, जो डोमिनेंस कैरेक्टर होगा वो रिसेसिव कैरेक्टर को क्या करेगा? शो नहीं होने देगा या यानी कि अपना कैरेक्टर शो करेगा। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, ना तो रिसेसिव का, ना तो रिसेसिव का कैरेक्टर शो हो रहा है, ना तो डोमिनेंस का कैरेक्टर शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे ना तो रेड फ्लावर बन रहा है, ना तो क्या बन रहा है, वाइट फ्लावर बन रहा है। यहाँ पे फ्लावर कौन सा बन रहे हैं? पिंक फ्लावर बन रहे हैं, ठीक है। तो यही होता है incomplete dominanc. ये जो कैरेक्टर हैं ये क्या कर रहे हैं, अपूर्ण रूप से अपना प्रभाव दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमें एफ वन जनरेशन में फ्लावर प्राप्त हुए वो क्या होते हैं, पिंक फ्लावर होते हैं, ठीक है। हंड्रेड परसेंट जो फ्लावर होते हैं वो कैसे होते हैं, पिंक होते हैं। ना इसमें रेड होते हैं ना इसमें वाइट होते हैं, ये क्या हो जाते हैं, पिंक हो जाते हैं, ठीक है। मेंडल के नियम से ये हट जाता है, ठीक है। मेंडल के नियम क्या कहता है कि जब हम क्या करते हैं, डोमिनेंस और रिसेसिव के बीच क्रॉस कराते हैं तो क्या प्राप्त होता है हमें, डोमिनेंस कैरेक्टर अपना लक्षण शो करता है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, हमें अलग ही कलर दिखने को मिल रहा है, अलग ही फ्लावर दिखने को मिल रहा है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसमें सेल्फ क्रॉस कराते हैं कि इसमें एफ वन जनरेशन में जो हमें एफ वन जनरेशन प्राप्त हुई है, मिराबिलिस जलापा में फ्लावर की जो एफ वन जनरेशन प्राप्त हुई है उसमें क्या करते हैं, हम क्रॉस कराते हैं, ठीक है। अब हमने एफ वन जनरेशन में क्रॉस कराए, एफ वन जनरेशन में क्या हमें प्राप्त हुए हैं, पिंक फ्लावर, ठीक है। ये कैसे है, पिंक फ्लावर है। फिनोटिपिकली देखें हम तो ये कैसे है, पिंक है, pink flower capital R small R, ठीक, इनके बीच हमने क्रॉस कराया, ये इसके गैमेट बन गए, ठीक है। अब हम इनके बीच जब क्रॉस कराते हैं तो हमें क्या प्राप्त हुआ, कैपिटल आर कैपिटल आर, ठीक है, ये इससे क्रॉस करेगा तो कैपिटल आर कैपिटल आर प्राप्त हुआ, कैपिटल आर स्मॉल आर से क्रॉस करेगा, कैपिटल आर स्मॉल आर, फिर स्मॉल आर कैपिटल आर से क्रॉस करेगा तो क्या बनेगा, कैपिटल आर स्मॉल आर, फिर ये small R small R cross करेंगे तो स्मॉल आर स्मॉल आर प्राप्त होंगे, ठीक है। तो हमें कैसे प्राप्त हुए, कैपिटल आर और कैपिटल आर किसके लिए है, रेड फ्लावर के लिए है, तो ये क्या होगा, रेड होगा। कैपिटल आर और स्मॉल आर किसके लिए है, पिंक फ्लावर, ठीक है। ये क्या हमें प्राप्त हुए थे, पिंक फ्लावर है, तो कैपिटल आर और स्मॉल आर किसके, किसको शो करेगा, पिंक को शो करेगा। जो कैपिटल आर और स्मॉल आर है वो भी क्या होगा, पिंक होगा, और जो स्मॉल आर स्मॉल आर वो क्या था, वाइट था, तो ये क्या बनेंगे, वाइट फ्लावर बनेंगे, ठीक है। फिजिकली इसके फ्लावर को देखें तो ये कैसे हैं, रेड फ्लावर कितने हैं इसमें, एक, ठीक है, रेड फ्लावर एक है, पिंक फ्लावर कितने हैं, दो, तो दो पिंक फ्लावर हो गए, और वाइट फ्लावर कितने हैं, एक, तो one is to two is to one इसका क्या आ गया, फिनोटिपिक रेशो आ गया। और जीनोटिपिकली देखें हम इसे तो कैपिटल आर कैपिटल आर कितने हैं? One. Capital R small R कितने हैं? एक ही है, एक है, दो। और स्मॉल आर स्मॉल आर कितने हैं? एक है, ठीक है। तो इसके जो जीनोटिपिक रेशियो है वो कितना आया? वो भी क्या आया? One is to two is to one. तो इसका जो एफ टू जनरेशन होती है तो उसमें जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशियो जो होता है वो क्या होता है? सेम होता है, ठीक है। One is to two is to one होता है इसका जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशियो। जबकि जो मेंडल का मोनोहाइब्रिड क्रॉस का जो रेशियो था वो क्या आ रहा था? फिनोटिपिक रेशियो क्या आ रहा था? थ्री इज टू वन आ रहा था। और जीनोटिपिक रेशियो क्या आ रहा था? One is to two is to one आ रहा था, ठीक है। पर जो incomplete dominanc है, ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, इसका जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशियो क्या आ रहा है? सेम आ रहा है, one is to two is to one. तो इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं? मेंडल के नियम से विचलन या modified Mendelian ratio. किसी किसी प्लांट में हमें ऐसे भी दिखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि को डोमिनेंस और मल्टीपल एलिलिज्म क्या होता है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much guys for watching this video.